The blouse of this saree ये देखिए आप इसका पल्लू। और उसका फ्रंट हमें सीक्वेंस से पूरा Hi everyone welcome to my YouTube channel. So कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और आप लोगों को मेरे साड़ी रिकमेंडेशन बहुत ज़्यादा पसंद है, स्पेशली meesho से। और अब रक्षाबंधन भी आने वाला है, फिर तीज आ जाएगी, फेस्टिव सीजन अब स्टार्ट ही होने वाला है। सो मैंने सोचा आप लोगों के साथ साड़ी शेयर करती हूँ। एंड ये सारी साड़ीज़ मैंने न्यू अराइवल न्यू कलेक्शन में से पिक की है। अभी meesho पे सेल भी आने वाली है, 20 से 21 जुलाई पे आपको मिल जाएगी महा इंडियन सेविंग सेल, जिसमें आपको मिलेगा अप टू 70% ऑफ, मतलब बहुत ज़्यादा ही डिस्काउंट आपको मिलने वाला है। अगर आपको कुछ भी पसंद आ रहा है, अगर आप सेल के टाइम परचेस करेंगे तो आपको और डिस्काउंट मिल जाएगा। आज का सारा कलेक्शन बहुत सुंदर सा होने वाला है, आपका मन करेगा आप सारी साड़ीज़ परचेज कर लें। एंड अगर आप चाहें तो रक्षाबंधन पे अपनी सिस्टर को, सिस्टर इन लॉ को या खुद के लिए भी परचेज कर सकते हैं। इतनी प्यारी प्यारी साड़ीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना, जिससे कि आपको मेरी सारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल जाए। और जो साड़ी मैंने अभी पहन के रखी है ये भी meesho से है। अगर ये स्टॉक में अवेलेबल होगी तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी या फिर आपको कोड मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। चलो without further delay let's start this video. Haul का मिनिमम प्राइस आपको देखने को मिल जाएगा फोर हंड्रेड रुपीज़, मैक्सिमम होने वाला है fourteen hundred rupees. So under fourteen hundred rupees में आपको सारी साड़ीज़ मिल जाएंगी। एक साड़ी तो आपको ready to wear with stitch blouse मिलने वाली है। सो फर्स्ट साड़ी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो इस हॉल की सबसे सस्ती साड़ी होने वाली है। डोला सीक्वेंस ग्रीन साड़ी मैंने पिक की है। कलर इसका ग्रीन है एंड ये डोला सिल्क साड़ी मिल जाएगी आपको। प्राइस है इसका four hundred eighty nine rupees. Colour option इसमें अवेलेबल थे blue, pink, red, purple, maroon, black and green. मैंने पिक किया है ग्रीन कलर। अभी जैसे सावन आने वाला है, फिर हरतालिका तीज, हरियाली तीज आ जाएगी, तो उस टाइम पे आप ऐसे साड़ीज़ पिक कर सकते हैं। बहुत लाइट वेटेड है, प्लस बहुत ज़्यादा ही अफोर्डेबल है। फोर एटी नाइन रुपीज़ की आपको ये डोला सिल्क साड़ी मिल जाएगी। इसमें आपको सीक्वेंस भी मिलने वाले हैं। तो पहले मैं आपको इसका पल्लू दिखा रही हूँ। ये है साड़ी का पल्लू। नीचे के साइड आपको ये ऐसे थ्रेड वाली लाइनिंग मिलेगी जिसमें आपको थोड़ा थोड़ा सा सीक्वेंस भी लेके मिलेंगे और ये बॉर्डर जरी वाली मिल जाएगी। ऊपर नीचे आपको बॉर्डर मिल जाएगी। ये है हमारा पल्लू एंड ये पूरी साड़ी पे आपको कुछ इस तरीके से प्रिंट मिलने वाला है। ऊपर का बॉर्डर पतला मिल जाता है एंड नीचे के साइड का आपको बॉर्डर थोड़ा सा ब्रॉड सा मिलेगा एंड इस पे आपको सीक्वेंस भी लगे हुए मिल जाएंगे। साड़ी का कलर बहुत सुंदर है, डार्क ग्रीन कलर मिल जाएगा एंड इस पे आपको बहुत सुंदर सा ऐसा प्रिंट मिलेगा। येलो एंड वाइट कॉम्बिनेशन का प्रिंट बहुत सुंदर लग रहा है, डिफरेंट सा प्रिंट लगा मुझे ये। एंड ये पूरा इसी तरीके से आपको मिल जाएगा। अभी रिसेंटली मैंने आप लोगों के साथ एक हॉल शेयर किया है कानूडा एथनिक वेयर का एंड उनका कलेक्शन आपको meesho पे भी देखने को मिल जाएगा। जस्ट अभी जब मैं साड़ी सर्च करी थी ना, उस टाइम मैंने देखा कि मुझे ये साड़ी जो मैंने अभी आप लोगों के साथ हॉल में शेयर की वही साड़ी मुझे meesho पे भी मिल गई and quality as it is है। वो कानूडा एथनिक वेयर ही है जो meesho पे भी सेल कर रहा है। मैंने वहीं से ग्रीन कलर फिर से ऑर्डर कर दिया कॉज मैं चाह रही थी कि मैं आप लोगों को दिखाऊं सेम कलर आता है या सेम डिज़ाइन है या नहीं है। और मुझे भी थोड़ा सा डाउट था कि वो एक्चुअल में कानूडा एथनिक वेयर ही है या फिर कोई और सेलर है, बट ये बहुत ज़्यादा प्यारी और एज it is sari आपको मिल जाएगी केवल फोर एटी रुपीज़ में। और ये है इसका ब्लाउज़।
ब्लाउज पे आप देख सकते हैं ऐसा डॉटेड वाला पैटर्न मिल जाएगा, ऊपर पतला बॉर्डर मिल जाएगा एंड नीचे के साइड आपको थोड़ा सा ऐसा ब्रॉड सा बॉर्डर मिलेगा। थ्रेड वाली लाइनिंग है, उस पर आपको सीक्वेंस लगे हुए मिलेंगे। साड़ी का फैब्रिक बहुत अच्छा है, सॉफ्ट फैब्रिक है। अभी आप सावन के लिए भी पिक कर सकते हो और वैसे भी अजीब सा वेदर हो रहा है, ना बारिश हो रही है और बीच में ऐसा लगता है कि बारिश होने वाली है, लेकिन अभी भी लिटरली बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। उस टाइम पे आप ये साड़ी पिक कर सकते हैं। ये साड़ी पहनने के बाद कुछ ऐसी लग रही है। इसके लिए मैंने पिक की है केवल चार सौ अस्सी रुपये, अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको ये साड़ी मिल जाएगी। नीचे की साइड आपको ऐसा ब्रॉड सा बॉर्डर मिलता है, ऊपर के साइड पतला बॉर्डर मिल जाएगा। जरी वाली डिटेलिंग है, पूरी साड़ी पे आपको प्रिंट मिल जाएगी। लेंथ एंड विथ में भी साड़ी परफेक्ट है। टोटल मैंने सिक्स प्लेट्स बनाई है। अभी ब्लाउज पीस उसके साथ ही अटैच है, लेकिन उससे मैंने फोल्ड करके टकिन में लिया है। पल्लू मैंने लॉन्ग कैरी किया है, लुक बहुत अच्छा आ रहा है। अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको इतनी प्यारी साड़ी मिल रही है। अगर आप सावन के लिए, तीज के लिए ये साड़ी पिक करना चाहते हैं तो आप ग्रीन कलर के साथ जा सकते हैं। अदरवाइज इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है तो आप दूसरे कलर्स भी ट्राई कर सकते हैं। साइड में आपको मेरा फुल ट्राई ऑन मिल जाएगा, जिसमें आप साड़ी का पूरा लुक देख सकते हैं। और मुझे ये प्रिंट बहुत अच्छी लग रही है। इसमें आपको येलो और वाइट कॉम्बिनेशन मिलेगा, जिस वजह से डार्क ग्रीन के साथ ये कलर बहुत उठ के आ रहे हैं। मुझे साड़ी बहुत अच्छी लग रही है। मैं इस साड़ी को हाईली रिकमेंड करने वाली हूँ। क्वालिटी भी अच्छी है और इतनी ज़्यादा अफोर्डेबल है यार। अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको साड़ी मिल जाएगी। और वैसे भी मुझे बहुत कमेंट आ रहे थे कि आप अफोर्डेबल रेंज में सावन के लिए, तीज के लिए साड़ीज दिखाइए, तो ये साड़ी आप डेफिनेटली पिक कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ एक विस्कोस जॉर्जेट साड़ी शेयर करने वाली हूँ। प्राइस है इसका एक हज़ार उनतीस रुपये। कलर ऑप्शन में अवेलेबल थे yellow, blue, red, purple, pink. Order किया है इसमें येलो कलर, कॉज ये कलर मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। एंड विस्कोस जॉर्जेट फैब्रिक में ये साड़ी बहुत अच्छी लगती है। कलर भी आप देखिए कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, बहुत कॉम्प्लीमेंट करता है ये कलर इंडियन स्किन टोन को। सो मैंने सोचा कि मैं येलो कलर ही शेयर कर देती हूँ। पूजा वगैरह में भी येलो कलर पहनना बहुत शुभ होता है, बहुत सारे लोग प्रीफर भी करते हैं पहनना। सो, मैं आप लोगों के साथ येलो कलर शेयर करूँ। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल है। एक हज़ार रुपये में आपको ये साड़ी मिल जाएगी। सो आप डेफिनेटली साड़ी के साथ जा सकते हैं। आपको इस तरीके से बॉर्डर मिलने वाला है जरी वाला, एंड जरी वाला ही चेक्स वाला पूरा पैटर्न मिल जाता है। बीच बीच में बूटी लगी हुई मिल जाएगी। ये है पल्लू, नीचे के साइड और ऊपर के साइड आपको इक्वल बॉर्डर मिलता है, लेकिन I think ये जो इसका एंड से यहाँ पे आपको पीको करवानी पड़ेगी, यहाँ पे आपको बॉर्डर नहीं मिलता। पूरी ही साड़ी जो है आपको उसमें चेक्स वाला पैटर्न मिल जाएगा। कलर आप देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। और जॉर्जेट फैब्रिक है तो लाइट वेटेड भी है, बिल्कुल भी आपको हैवी फील नहीं होगा, लेकिन इसका जो लुक है वो बहुत अच्छा सा हैवी सा आने वाला है। आप पार्टी पर्पज से भी साड़ी पिक कर सकते हैं। इनके दोनों ही एंड्स पे आपको पीको करवाना पड़ेगा। मिलता है contrast red blouse and blouse पे भी अगेन आपको ये चेक्स वाला डिज़ाइन मिल जाएगा। ऊपर नीचे आपको बॉर्डर मिल जाता है, इसी तरीके से आपको बॉर्डर मिल जाता है, जरी वाली पूरी चेक्स पैटर्न और बीच में बूटियाँ मिल जाएंगी। ये भी जॉर्जेट फैब्रिक में मिलने वाला है एंड सारे ही ब्लाउज आपको कॉन्ट्रास्ट मिलेंगे कलर कलर कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग। तो चलो, ये साड़ी पहनने के बाद कुछ ऐसी लग रही है। इसके लिए मैंने पे की है एक हज़ार उनतीस रुपये एंड उस अकॉर्डिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है। विस्कॉस जॉर्जेट फैब्रिक की आपको साड़ी मिल जाएगी। इसमें आपको कलर ऑप्शंस भी देखने को मिल जाएंगे। लेंथ एंड विड्थ में भी साड़ी परफेक्ट है। फाइव प्लेट्स बनाई है, लॉन्ग सा पल्लू कैरी किया है। इसके साथ हमें मिलता है रेड कलर का ब्लाउज का मटेरियल, बट अभी मैंने अपने पिंक ब्लाउज के साथ इसे पहना है। साड़ी बहुत अच्छी लग रही है, लाइट वेटेड है। अगर आप चाहें तो पूजा फंक्शन के लिए पिक कर सकते हैं, सावन में पहन सकते हैं, तीज में पहन सकते हैं। इसमें आपको कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे तो आप अपने अकॉर्डिंग कलर भी पिक कर सकते हैं। फैब्रिक जॉर्जेट है जिस वजह से लाइट वेटेड है, बिल्कुल भी आपको हैवी फील नहीं होगा। और इस पे आपको पूरे पे ऐसे जरी वाली लाइनिंग डिटेल मिल जाएगी, चेक्स वाला पैटर्न मिल जाएगा, जिस वजह से इसका लुक पार्टी वेयर आ रहा है। अगर आपको साड़ी पसंद आ रही है तो आप डेफिनेटली साड़ी के साथ जा सकते हैं। साइड में आपको मेरा फुल ट्राउन मिल जाएगा। इस हॉल की जो नेक्स्ट साड़ी होने वाली है वो होने वाली है ऑर्गेन्जा फैब्रिक में। इसमें सिंगल कलर अवेलेबल था पिंक, एंड इसके लिए मैंने पे किए हैं एक हज़ार साठ रुपये। साड़ी दिखा देती हूँ एंड साड़ी तो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी मिल जाएगी आपको। पहले हम इसका पल्लू देख लेते हैं। ये देखिए आप इसका पल्लू, पल्लू पे आपको ऐसे पूरे लटकन मिल जाएंगे एंड साथ में कट वर्क मिलता है जिसमें आपको सीक्वेंस वाला पूरा डिटेल मिल जाएगा। कलर बहुत प्रिटी है, बहुत पेस्टल लाइट कलर आपको मिल जाएंगे। पेस्टल पिंक कलर जो होता है ना वो आपको मिल जाएगा। देख सकते हैं आप पूरा कट वर्क मिलने वाला है। पल्लू के तीनों साइड्स पे आपको ऐसा ही पूरा कट वर्क मिलेगा, सीक्वेंस वर्क मिल जाएगा एंड पल्लू पे बीच बीच में आपको ऐसे वाले सीक्वेंस वाली डिटेल भी मिल जाएगी। पल्लू आपको इस तरीके से मिल जाएगा एंड आप देख सकते हैं लाइट वाइट कलर से आपको थोड़ा सा चेक्स वाला पैटर्न मिलेगा साड़ी पे। फैब्रिक इसका ऑर्गेन्जा है बट सॉफ्ट ऑर्गेन्जा है, आराम से आप कैरी कर सकेंगे। और ये है पूरा साड़ी का लुक। पल्लू के पूरे तीनों साइड्स पे आपको ऐसा ही कट वाला पैटर्न मिल जाता है। ऊपर टक इन वाला एरिया मिल जाएगा, इसमें आपको कोई डिटेल नहीं मिलती, लेकिन नीचे के साइड अगेन आपको ये कट वर्क और साथ में ये पैच वाला डिटेल मिलेगा सीक्वेंस से। और पूरी साड़ी आपको ऐसे ही फैब्रिक में सेम मिल जाएगी। नीचे का ये बॉर्डर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर सा लग रहा है ये बॉर्डर एंड ऐसा ही आपको पूरी साड़ी पे बॉर्डर मिल जाएगा। मैं आपको दिखा देती हूँ कि बॉर्डर आपको कहाँ तक मिलने वाला है। बॉर्डर यहाँ तक हमें ये बॉर्डर मिल जाएगा एंड समथिंग एक सवा एक मीटर का फैब्रिक जो है वो आपको प्लेन मिलने वाला है। और प्लीट्स से I think ये वाला डिज़ाइन स्टार्ट हो जाएगा नीचे। अब look at the blouse of this saree, कितना सुंदर सा आपको नेक पे वर्क मिल जाएगा। पूरा नेक का जो पैटर्न है वो आपको बना हुआ मिलेगा, नेक लाइन मतलब बनी हुई मिल जाएगी एंड फिर आपको एक्स्ट्रा फैब्रिक ऐसे मिल जाएगा फ्रंट के लिए एंड बैक के लिए भी इसमें आपको एक्स्ट्रा इतना फैब्रिक मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको वर्क देखने को मिलेगा, देख सकते हैं आप। स्लीव्स के लिए आपको मिल जाएगा ये वर्क, तो दोनों स्लीव्स इधर मिल जाएंगी एंड फ्रंट का लुक यहाँ मिल जाएगा। एक्स्ट्रा फैब्रिक बैक के लिए I think यहाँ से आपको निकालना पड़ेगा। सो साड़ी प्रिटी है, कलर कॉम्बिनेशन सिंगल आपको मिल जाएगा, यही पिंक मिलेगा आपको एंड प्राइस भी अफोर्डेबल है। ये साड़ी पहनने के बाद कुछ ऐसी लग रही है। इसके लिए मैंने पे की है एक हज़ार साठ रुपये। पहली बात तो मुझे बिल्कुल बिलीव नहीं हो रहा था, मुझे ऐसा लग रहा था कि हो सकता है मुझे रॉन्ग प्रोडक्ट मिल जाए या फिर मुझे कलर में डिफरेंस मिलेगा, क्वालिटी पता नहीं, हो सकता है अच्छी ना मिले, लेकिन यार सेलर ने मुझे बहुत ज़्यादा इंप्रेस कर दिया। इमेज एक्चुअल जैसा इमेज में मैंने देखा था वैसे ही मुझे साड़ी मिली है, कलर भी एग्जैक्ट वही है, उस पर वर्क भी सेम है, बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं है। सो आपको भी ऐसी ही साड़ी मिलेगी, आप मेरे लिंक के थ्रू इसे परचेस कर सकते हैं। और एक हज़ार साठ रुपये में इतनी प्यारी पार्टी वेयर लुक की आपको साड़ी मिल जा रही है। अगर आप कोई गर्ल है और अपने लिए साड़ी परचेस करना चाहती है रक्षाबंधन में पहनने के लिए तो भी आप इसे पिक कर सकते हैं। कलर बहुत अच्छा है, बहुत सूथिंग सा कलर है, बिल्कुल भी आपको ऐसा अलग सा फील नहीं होगा। रेड पिंक ग्रीन इन कलर से अलग थोड़ा सा कलर मिल जाएगा। ब्लश पिंक है ये, प्रॉपर ऐसा रानी पिंक टाइप का कलर नहीं है, ब्लश पिंक आपको मिल जाएगा। कलर बहुत अच्छा है, मुझे ये कलर वैसे भी बहुत पसंद है। साइड में आपको फुल ट्राई ऑन मिल जाएगा। लेंथ एंड विथ में भी साड़ी परफेक्ट है। फाइव प्लीट्स बनाई है, लॉन्ग सा पल्लू कैरी किया है, ऑर्गेन्जा फैब्रिक है, लेकिन आप इजीली कैरी कर सकते हैं और इसके लटकन बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। साथ में आप रक्षाबंधन में पहन के कॉम्प्लीमेंट भी ले सकते हैं बहुत सारे सबसे, क्योंकि साड़ी बहुत अच्छी लगेगी आप पे। अब मैं आप लोगों के साथ एक georgette sequence work saree share करने वाली हूँ। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल थे, रानी pink, onion pink, purple and साथ में ब्लू और रेड भी था। प्राइस इसके लिए मैंने पे किया है तेरह सौ साठ रुपये। रानी पिंक, अनियन पिंक भी बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन मैंने ऑर्गेन्जा में लाइट पिंक कलर पिक कर लिया था, इस वजह से मैंने सोचा क्यों ना मैं आप रानी पिंक कलर पिक करूं। और कलर आप देखिए कितना ही ज़्यादा अच्छा, मतलब डीप डार्क जो कलर होता है ना पिंक में, वो आपको मिल जाएगा। बॉर्डर आप देख सकते हैं, बॉर्डर पे आपको सीक्वेंस वर्क मिलने वाला है। तीनों साइड आपको बॉर्डर मिलेगी, बॉर्डर पे आपको सीक्वेंस वर्क मिल जाएगा। ये साड़ी का पल्लू है, पल्लू पे आपको पूरा ऐसा लाइन वाला पैटर्न मिलेगा, इसमें भी आपको सीक्वेंस जरी वाला काम मिल जाता है। यहाँ से बॉर्डर स्टार्ट हो रही है, यहाँ से हमारा पल्लू स्टार्ट होता है। एंड ये साड़ी पे आपको पूरे पे ऐसा ही वर्क मिलने वाला है। मुझे ऐसा लगा था सिर्फ पल्लू पे आपको ये लाइन वाला पैटर्न मिलेगा, लेकिन नहीं, पूरी साड़ी आपको सेम ऐसी ही मिलने वाली है। ये देखिए नीचे का बॉर्डर ऐसा है एंड बाकी आपको पूरी साड़ी ही ऐसी मिल जाएगी। तेरह सौ रुपये में एकदम हैवी पार्टी वेयर साड़ी आपको मिलने वाली है। नीचे आपको बॉर्डर मिल जाएगा, ये वाला एरिया आपको प्लेन मिलने वाला है, यहाँ तक हमें ये बॉर्डर मिल जाता है। देन उसके बाद इतना समथिंग एक मीटर का जो फैब्रिक है वो आपको प्लेन मिलेगा अंदर टकिन के लिए। बाकी आपको पूरी साड़ी देखिए हैवी सी मिल जाएगी। इसमें कलर जो अनियन पिंक है वो मुझे बहुत अच्छा लगा था, अगर आप चाहें तो वो कलर भी ट्राई कर सकते हैं। अब मैं आपको इसका ब्लाउज दिखा देती हूँ। ब्लाउज का फ्रंट हमें सीक्वेंस से पूरा बना हुआ मिल जाएगा एंड एक्स्ट्रा फैब्रिक हमें प्लेन मिल जाता है स्लीव्स के लिए, और बैक के लिए भी हमें एक्स्ट्रा प्लेन फैब्रिक मिल जाता है आर्ट सिल्क फैब्रिक का। इस पर आपको लाइनिंग लगवानी पड़ेगी। इस साड़ी के लिए मैंने पे किए हैं तेरह सौ रुपये एंड उस अकॉर्डिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है, फुल हैवी आपको साड़ी मिल जाएगी। अगर आपकी शादी होने वाली ना तो भी आप इस साड़ी को पिक कर सकते हैं, क्योंकि पूरी साड़ी पे आपको स्टार्टिंग पल्लू से लेकर एंडिंग तक पूरे पे आपको वर्क मिलने वाला है, कहीं से भी आपको साड़ी प्लेन नहीं मिलेगी। बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा सा आपको इसमें सीक्वेंस और जरी वाला काम मिल जाएगा। पूरी ही साड़ी पे आपको ऐसा बॉर्डर मिलने वाला है। एंड जैसा ये लाइनिंग वाला पैटर्न है, ये पूरी साड़ी पे आपको मिल जाएगा। इसमें हमें पिंक कलर का ब्लाउज मिलता है, बट मैंने अभी अपने पिंक ब्लाउज के साथ ही इसे पहन के रखा है। बहुत अच्छी लग रही है फैब्रिक इसका जॉर्जेट है। कलर ऑप्शन भी इसमें अवेलेबल है। अगर आपको डार्क कलर नहीं लेना तो आप लाइट पिंक कलर भी ले सकते हैं। दोनों ही कलर मुझे अच्छे लग रहे हैं। अगर आप ब्राइट टू भी है तो भी आपके लिए परफेक्ट है। आप करवा चौथ पे भी ये साड़ी पहन सकते हैं। इतनी ज़्यादा सुंदर सी साड़ी मिल जाएगी। साइड में आपको मेरा फुल राउंड मिल जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं कि साड़ी का लुक कैसा आ रहा है। लेंथ विथ में भी साड़ी परफेक्ट है। फाइव टू सिक्स प्लेट बनाई है। लॉन्ग सा मैंने पल्लू कैरी किया। अब मैं आप लोगों के साथ एक जॉर्जेट लहरिया प्रिंटेड साड़ी शेयर करने वाली हूँ। प्राइस इसके लिए मैंने पे किया है तेरह सौ अस्सी रुपये। सिंगल कलर अवेलेबल था। वाइट पिंक कॉम्बिनेशन में आपको पूरी लहरिया डिज़ाइन मिल जाएगी। ये है साड़ी का पल्लू। पल्लू के तीनों साइड्स पे आपको कट वर्क के साथ में ये स्टोन लगा हुआ मिल जाएगा एंड ये स्टोन बिल्कुल भी नहीं निकलने वाले, अच्छे खासे स्टिक है। प्रॉपरली लहरिया नहीं है साड़ी, ऐसा जिगजैग वाला पैटर्न मिल जाएगा। व्हाइट साड़ी के ऊपर कलरफुल जिगजैग वाली लाइनिंग मिल जाएगी। येलो भी है, ऑरेंज भी है, रेड भी है और ऐसा ही पैटर्न आपको पूरा साड़ी पे मिलने वाला है। बहुत सुंदर लाइट वेटेड से साड़ी है एंड स्टोन वर्क के साथ पार्टी वेयर लुक भी देती है, क्लासी साड़ी है, आपको मिल जाएगी। यहाँ तक हमें ये स्टोन वर्क मिल जाता है, यहाँ से पल्लू स्टार्ट होता है, देन उसके बाद ये टकिन वाला एरिया है। टकिन वाली एरिया में आपको स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी। पल्लू में आपको जिगजैग पैटर्न मिलेगा लाइंस का, लेकिन टकिन वाला एरिया जो प्लीट्स का है वहाँ पे आपको स्ट्रेट लाइन मिल जाएगी। ये भी कलरफुल पैटर्न में ही आपको पूरी मिलने वाली है और ये स्टोन हमें पूरी साड़ी पे मिल जाएंगे, या पूरी साड़ी पे हमें स्टोन मिल जाते हैं। केवल इतना समथिंग आधा मीटर जो साड़ी है कुछ इतना फैब्रिक आपको मिल जाएगा जिस पे आपको ये स्टोन और कट वर्क नहीं मिलता। बाकी आपको पूरी साड़ी पे ये नीचे लगा हुआ मिल जाएगा प्लीट्स के, वहाँ जहाँ भी आप प्लीट्स बनाएंगे तो नीचे के साइड ये रहेगा। ब्लाउज हमें थोड़ा सा डिफरेंट मिलता है। आई थिंक ब्लाउज पे भी अगर थोड़ा सा स्टोन वर्क होता तो ज़्यादा अच्छा लगता। ये पूरा प्लेन सा ऐसा पोल्का डॉट में मुझे मिला है ब्लाउज। आ, इतना फैब्रिक आपको वाइट मिलता है ऊपर और ये नीचे ऐसा पतला वाला बॉर्डर सा मिल जाएगा वाइट का एंड पिंक पे वाइट कलर की पोल्का डॉट पूरी प्रिंट मिल जाती है। जॉर्जेट फैब्रिक है अगेन ये भी। पहनने के बाद ये साड़ी कुछ ऐसी लग रही है। इसके लिए मैंने पे की है तेरह सौ अस्सी रुपये एंड उस अकॉर्डिंग क्वालिटी अच्छी है। पूरी साड़ी पे आपको ये स्टोन कट वर्क मिल जाएगा एंड ये स्टोन बिल्कुल भी नहीं निकलते, आप कोशिश भी करेंगे तो भी नहीं निकलेंगे, अच्छे खासे स्टिक किए हुए। एंड साड़ी आपको वाइट कलर की मिलेगी, उसके ऊपर आपको जिगजैग पैटर्न मिल जाएगा कलरफुल। ब्लाउज मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा बिकॉज साड़ी पे अगर आप स्टोन वर्क लगा के दे रहे हैं तो थोड़े से अगर ब्लाउज पे भी लगे होते तो ब्लाउज ज़्यादा अच्छा लगता। मुझे ऐसा लगा था कि ब्लाउज पे पूरा नेक डिटेल बना हुआ आएगा स्टोन वर्क का, बट ऐसा नहीं है। ब्लाउज आपको सिंपल मिलने वाला है। तेरह सौ अस्सी रुपये मैंने पे किए हैं। अगर आपको ये साड़ी पसंद आ रही है और कोई गर्ल अपने लिए साड़ी परचेज करना चाहते हैं देन डेफिनेटली आप इस साड़ी को पिक कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं जो वाइट कलर अवॉइड करते हैं सो आप ये साड़ी स्किप करके दूसरी साड़ी ट्राई कर सकते हैं। इसमें क्योंकि सिंगल ही कलर है, इसमें कलर ऑप्शंस अगर होते हैं अवेलेबल तो मैं ज़रूर दूसरा ट्राई करती, बट इसमें सिंगल कलर ही अवेलेबल था। साइड में आपको ट्रायल मिल जाएगा। लेंथ एंड विथ में साड़ी परफेक्ट है। अगर आपकी हाइट फाइव सेवन फाइव एट है तो भी आप इस साड़ी को पिक कर सकते हैं। मैंने फाइव टू सिक्स प्लीट्स बनाई है, लॉन्ग सा पल्लू कैरी किया है, फैब्रिक भी अच्छा है, सॉफ्ट चिकना वाला जो जॉर्जेट फैब्रिक होता है ना, जिसमें आपको शाइन भी मिल जाएगी, आप देख सकते हैं शाइन भी मिल जाएगी। अब मैं आप लोगों के साथ एक जिम्मी चू साड़ी शेयर करने वाली हूँ। एंड I know आप लोग बोलने वाले हैं कि कितनी जिम्मी चू साड़ीज़ आप लेकर आते हैं, लेकिन meesho पे मुझे यार जब भी ओपन करो ना तो मुझे एक ना एक जिम्मी चू साड़ी पसंद आई जाता है और हॉल में एक साड़ी तो बनती है यार जिम्मी चू साड़ी। सो, इसके लिए मैंने पे किए है एक हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये। कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है pink, brown, green and blue. मैंने पिक किया है ब्लू कलर। ये है हमारी जिम्मी चू साड़ी का पल्लू। पल्लू के तीनों साइड्स पे आपको ये बॉर्डर मिल जाएगा सीक्वेंस जरी वाला एंड पाइपिंग भी मिलती है ब्लू कलर की। और साथ में हमें पूरा ऐसा लहरिया वाला पैटर्न मिलेगा जिसमें अगेन आपको सीक्वेंस थ्रेड एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी। पल्लू आप देख सकते हैं, पल्लू बड़ा प्यारा सा आपको मिल जाएगा एंड ये साड़ी आपको पूरे ऐसे ही वर्क के साथ मिलेगी। मतलब आपको ये वाला डिज़ाइन पूरी साड़ी पे मिलने वाला है। यहाँ तक हमारा पल्लू यहाँ से स्टार्ट होता है। सो ये पूरा पल्लू पे आपको ये पैटर्न मिल जाएगा। Then उसके बाद जो हमारी साड़ी है उसमें आपको नीचे नीचे ये डिज़ाइन मिलने वाला है। ऊपर का जो है एरिया वो आपको प्लेन मिलेगा, लेकिन हाफ पूरी साड़ी पे आपको यही पैटर्न मिल जाएगा। तो पार्टी वेयर साड़ी होने वाली है ये भी। आप रक्षाबंधन में पहन सकते हैं। कलर ऑप्शंस भी इसमें अवेलेबल है तो आप दूसरे कलर्स पिक कर सकते हैं। यहाँ तक हमें ये बॉर्डर मिल जाता है। एक सवा एक मीटर का फैब्रिक आपको प्लेन मिल जाएगा, जिसमें आपको ये शाइनी फैब्रिक मिलने वाला है प्लेन। अब आपको इसका ब्लाउज दिखा देती हूँ। ये है इस साड़ी का ब्लाउज। आर्ट सिल्क फैब्रिक में आपको ब्लू कलर का ब्लाउज मिलता है। सो फैब्रिक की वजह से कलर में थोड़ा डिफरेंस आ जाएगा। ये थोड़ा डार्क ब्लाउज आपका बनने वाला है। आपको बॉर्डर मिल जाता है स्लीव्स पे लगवाने के लिए एंड बाकी पूरी ही ब्लाउज पे आपको ये लाइन वाला पैटर्न। साड़ी का लुक कुछ ऐसा आ रहा है एंड लेंथ एंड विथ में भी साड़ी परफेक्ट है। मैंने फाइव प्लीट्स बनाई है, लॉन्ग सा पल्लू कैरी किया है। सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि इसकी बॉर्डर यहाँ तक आपको मिल जाएगी। सो यहाँ पे आपको प्लेन फैब्रिक नहीं मिलेगा, साथ में आपको बॉर्डर भी मिलती है। ये बहुत अच्छी बात है। इसमें आपको कलर ऑप्शन भी मिल जाएंगे एंड ग्यारह सौ रुपये में आपको प्यारी सी जिम्मी चू साड़ी मिल रही है। ब्लू कलर मैंने पिक किया है, इसमें I think pink colour भी है, ब्राउन कलर भी है, दोनों कलर बहुत अच्छे। आप चाहे तो दूसरे कलर ट्राई कर सकते हैं। लेंथ विथ में भी साड़ी परफेक्ट है, लेकिन हाँ नॉर्मल साड़ी के कंपैरिजन में जिम्मी चू साड़ी थोड़ी सी विथ में कम होती है। सो अगर आपकी हाइट फाइव सेवन फाइव एट है तो उस अकॉर्डिंग आप चेक करने के बाद ही साड़ी ऑर्डर करिएगा। हो सकता है आपको इशू हो जाए, but I think five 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 six तक तो कोई इशू नहीं आएगा। फाइव थ्री मेरी हाइट है एंड मैंने हील के साथ भी इस साड़ी को पहना है। That mean आप फाइव सिक्स फाइव सेवन तक तो पहन सकते हैं, लेकिन अगर आप उससे ज़्यादा लंबे हैं तो हो सकता है आपको विथ वाला इशू हो। लेंथ एंड विथ में साड़ी परफेक्ट है, जैसे जिम्मी चू साड़ी होती है वैसी ही है। नॉर्मल साड़ी थोड़ी विथ में ज़्यादा होती है, बट जिम्मी चू साड़ी विथ में थोड़ी कम होती है। अगर आपको साड़ी अच्छी लग रही है आप डेफिनेटली साड़ी को पिक कर सकते हैं।
एंड हॉल के लिए मैं जितनी भी साड़ी शेयर करती हूँ ना, उनमें से कुछ ना कुछ साड़ीज़ मुझे हो ही जाता है कि डिलीवर्ड नहीं होती है। और इस साड़ी के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, लेकिन अभी तक वो मुझे डिलीवर्ड नहीं हुई है। सो वो मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट हॉल में शेयर करूँगी। अभी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो होने वाली है एक ready to wear saree with stitch blouse. इसके लिए मैंने पे की है चौदह सौ रुपये। इस हॉल की सबसे एक्सपेंसिव साड़ी होने वाली, लेकिन यार आपको stitch blouse भी मिलने वाला है। इसमें कलर ऑप्शंस अवेलेबल थे पर्पल और ब्लू। मैंने पिक किया है पर्पल कलर। पहले मैं आपको इसका ब्लाउज दिखा देती हूँ। सो हमें ये stitch blouse मिलता है। पूरे ही ब्लाउज पे आपको ये सीक्वेंस जरी वाला हैवी पूरा ब्लाउज मिलने वाला है। पैडेड ब्लाउज आपको मिल जाएगा। थ्री फोर्थ स्लीव्स मिलने वाली है एंड आप पूरा डिटेल देख सकते हैं। हैवी सा ब्लाउज आपको मिल जाएगा। बैक से हमें ये प्लेन मिलता है, लेकिन स्लीव्स पे आपको फ्रंट बैक दोनों में वर्क मिलने वाला है। एंड सबसे अच्छी बात इस ब्लाउज़ की यह है कि इसमें आपको साइड में जिप मिलता है। सो आप अपनी फिटिंग करवा लेंगे, उसके बाद इजीली आपको वेयर करने के लिए साइड में जिप पर मिल जाता है। आराम से आप जिप ऑन ओपन करके पहन सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। ब्लाउज़ का लुक बहुत अच्छा आ रहा है। अभी मैंने ऑल्टर नहीं किया है। पर्सनली मुझे ब्लाउज बहुत अच्छा लग रहा है यार। ऐसे ब्लाउज स्टिच करवाने जाओ तो आराम से पाँच सौ रुपये तो लग ही जाते हैं और चौदह सौ रुपये में आपको ready to wear saree with stitch blouse मिल रही है। अब मैं आपको साड़ी दिखा देती हूँ। stitch blouse के साथ आपको रेडी टू वेयर साड़ी मिल जाएगी। मतलब सोने पे सुहागा है। आपको अगर कहीं पे भी जल्दी जल्दी में भी जाना है ना तो आराम से आप ये साड़ी पहन सकते हैं। इसमें I think blue colour भी अवेलेबल था, लेकिन वो आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है। पर्पल कलर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज़रूर से डिस्क्रिप्शन चेक करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बाद में मुझसे कमेंट में पूछते हैं लिंक के लिए, तो डिस्क्रिप्शन में मैं सबके लिंक दे देती हूँ, आप वहाँ चेक करिएगा, आपको सबके लिंक मिल जाएंगे। जो साड़ी मैं पहनती हूँ उसका भी saree I am wearing करके लिंक में डाल देती हूँ। तो ये देखिए, पहले तो हमें ये जो पल्लू है, ये पल्लू कुछ इस तरीके से ऑलरेडी स्टिच मिलेगा। मतलब यहाँ पे आपको पल्लू बनाने की भी टेंशन नहीं है, पूरा पल्लू आपको बना हुआ मिल जाएगा। इसमें आपको बॉर्डर मिलने वाली है, दोनों साइड ऐसा पतला सीक्वेंस वाला पूरा बॉर्डर मिल जाएगा, लेस मिल जाती है, सिल्वर वर्क है साड़ी पे। ये है साड़ी का पल्लू, पल्लू भी अच्छा सा बना हुआ मिल जाएगा। फिर उसके बाद हमें मिल जाती है ये प्लीट्स बनी हुई, ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें यहाँ पे प्लीट्स बनी हुई मिल जाएंगी। और फिर ये हमें मिल जाता है पूरा हुक वाला एरिया। इसे आप अपनी वेस्ट के अकॉर्डिंग देखिए, ये कुछ हमें ऐसे हुक लगे हुए मिल जाते हैं ये, और यहाँ पे हमें ऐसा हुक मिल जाएगा। आप अपनी वेस्ट के अकॉर्डिंग इसे लगा सकते हैं। Then उसके बाद बस पल्लू आपको डालना रहेगा, ये आपकी वेस्ट पे ऐसा लग जाएगा। फैब्रिक इसका जॉर्जेट होने वाला है, बहुत लाइट वेटेड है, साथ में आपका पूरी साड़ी एकदम पार्टी वेयर लुक में आने वाली है और इतनी ज़्यादा अफोर्डेबल मिल रही है यार चौदह सौ रुपये में। मैं इस साड़ी को हाईली रिकमेंड करने वाली हूँ। इस ready to wear with stitch blouse saree के लिए मैंने पे किए हैं चौदह सौ रुपये। इसमें दो कलर ऑप्शंस अवेलेबल थे, purple and blue. Currently blue अभी आउट ऑफ स्टॉक है, आपको पर्पल कलर मिल जाएगा एंड इस पे आपको पल्लू बना हुआ मिल जाएगा। यहाँ पे आपको पूरा पल्लू की प्लीट्स बनी हुई मिल जाएगी एंड साथ में आपको प्लीट्स भी बनी हुई मिल जाएगी। हुक मिल जाता है जिसे आप अपने वेस्ट के अकॉर्डिंग उसे एडजस्ट कर सकते हैं। और अब मैं आपको ब्लाउज़ बता देती हूँ तो ब्लाउज़ 38 साइज़ तक के लिए परफेक्ट है। अगर आप 28 साइज़ से 38 साइज़ तक के हैं तो आप इस साड़ी को पिक कर सकते हैं, ब्लाउज़ आप ऑल्टर करा सकते हैं। अभी मुझे ये यहाँ से बहुत लूज़ है, स्लीव से ज़्यादा लूज़ नहीं है बट यहाँ से बहुत लूज़ है। दैट मीन 38 साइज़ तक के लोग इसे पिक कर सकते हैं। एंड उससे ज़्यादा अगर आप 40 साइज़ तक के हैं तो हो सकता है आपको ब्लाउज़ फिट ना हो। साड़ी बहुत अच्छी है, लेंथ में विथ में साड़ी बहुत अच्छी है। मतलब अगर आपकी हाइट five seven five eight even आप फाइव नाइन भी है ना तो भी आप इस साड़ी को पिक कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा लॉन्ग सी इसकी लेंथ चली गई है, मतलब मैंने अभी हील भी नहीं पहने, अगर मैं हील पहनूंगी देन उसके बाद ये साड़ी परफेक्ट लगने वाली है। सो मैं इस साड़ी को हाईली रिकमेंड करने वाली हूँ। एक तो रेडी टू वेयर साड़ी मिलने वाली है, दो मिनट में आप साड़ी पहन लेंगे। ब्लाउज़ भी आपको स्टिच मिलने वाला है, मतलब ब्लाउज़ को स्टिच करवाने का भी टेंशन नहीं है। सो चौदह सौ रुपये आई थिंक अफोर्डेबल ही है, क्योंकि चार सौ पाँच सौ रुपये तो हम वैसे भी ब्लाउज़ में दे ही देते हैं स्टिच करवाने के लिए। उस अकॉर्डिंग साड़ी बहुत अच्छी लग रही है। अगर आपको ये साड़ी पसंद आ रही है और आपको मिल जाए स्टॉक में तो जल्दी से परचेस कर लीजिएगा। ये था मेरा आज का meesho saree haul. I hope आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं या किस टॉपिक पे आप वीडियो देखना चाहते हैं। कोई पर्टिकुलर साड़ी का अगर आप रिव्यू चाहते हैं तो आप उसका लिंक या कोड भी मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, stay healthy and bye bye.